Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में प्राचीन कालीन जो दक्षिणी भारत है उसकी अर्थव्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीन काल में दक्षिण भारत की अर्थव्यवस्था। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें। ठीक है, तो देखिएगा, प्राचीन काल से भी पहले अर्थात अति प्राचीन काल से ही भारत के आर्थिक जीवन का आधार वार्ता को स्वीकार किया गया है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि वार्ता क्या होता है, है ना, और कई बार पूछ भी लेते हैं। तो जो वार्ता है इसके अंतर्गत कृषि, पशुपालन, वाणिज्य की गणना की गई है। ठीक है, अर्थशास्त्र में इसका महत्व है अर्थात वार्ता का महत्व इस प्रकार स्वीकार किया गया है। वार्ता से तात्पर्य कृषि, पशुपालन तथा वाणिज्य से है। धान्य, पशु, स्वर्णकुप्य अर्थात स्वर्ण तथा रजत के अतिरिक्त अन्य कोई धातु तथा विष्टि अर्थात बेगार जैसे वार्ता के साधन से राजा अपने राजकोष तथा दंड को बढ़ाकर शत्रु पर विजय प्राप्त करता है। महाभारत में वार्ता को लोक का मूल बताते हुए कहा गया है कि इससे संसार का पोषण होता है, अतः इसका सदा अनुसरण करना चाहिए। अमरकोश में वार्ता को जीविका का पर्यायवाची माना गया है। मनु ने राजा को सलाह दी है कि वह लोक व्यवहार से वार्ता विद्या को सीखें। विष्णुपुराण में भी वार्ता के अंतर्गत कृषि, पशुपालन तथा वाणिज्य की गणना की गई है और इसे एक विद्या माना गया है। अतः प्राचीन भारत के विभिन्न युगों में राजा की ओर से कृषि, पशुपालन, वाणिज्य के विकास को प्रोत्साहन प्रदान किया गया। दक्षिण के महान शक्तिशाली शासकों ने कृषि तथा वाणिज्य के विकास में योगदान दिया। संगमकालीन संस्कृति के अंतर्गत देखने को मिलता है कि दक्षिण की आर्थिक समृद्धि जो संगमोत्तर काल में ही प्रारंभ हुई, जबकि यहाँ राष्ट्रकूट, पल्लव, चालुक्य, चोल आदि राजवंशों ने अपने साम्राज्य स्थापित किए थे। ठीक है, तो सबसे पहले आता है कृषि कार्य। तो हम आपको याद दिला देना चाहते हैं कि कृषि कार्य के बारे में हमने पहले आपको वीडियो दिखाया था और शॉर्ट रूप में यहाँ पर भी आपको बताएंगे। तो संगम काल के बाद में दक्षिण भारत में कृषि का खूब विकास हुआ। इस समय जंगलों की कटाई कर कटाई कर अधिकाधिक भूमि को कृषि योग्य बनाया गया था। भूमि का स्वामी होना सामाजिक प्रतिष्ठा का सूचक था। अतः समाज के सभी वर्णों के लोग कृषि कर्म में रुचि लेने लगे। समाज के वे लोग जिनके पास काफी भूमि होती थी, मजदूरों की सहायता से खेती करवाते थे। छोटे किसान स्वतः खेती करते थे। शूद्र वर्ण के स्त्री पुरुष खेतीहर मजदूरों के रूप में काम करते थे, जिन्हें बदलने में अनाज, जिन्हें बदले में आवाज अनाज दिया जाता था। ठीक है, तो जो शूद्र वर्ण के स्त्री पुरुष है वो खेतीहर मजदूरों के रूप में काम करते थे और इनको बदले में अनाज दिया जाता था। ठीक है, भूमि की उर्वरता के आधार पर उसे कई श्रेणियों में बांटा गया था, जैसे उर्वरा भूमि, बंजर भूमि, परती भूमि, रेतीली भूमि, काली भूमि तथा पीली मिट्टी आदि। ठीक है, अब देखिएगा शिल्प तथा उद्योग धंधे। तो शिल्प तथा उद्योग धंधों के बारे में भी हम पहले आपको वीडियो दिखा चुके हैं। तो देखिएगा, दक्षिण भारत में कृषि कर्म के साथ साथ संगम काल के बाद विविध प्रकार के शिल्पों तथा उद्योग धंधों का प्रचलन हुआ था। दक्षिण की आर्थिक समृद्धि में इनका भी महत्वपूर्ण योगदान रहा। सबसे प्रमुख वस्त्रोद्योग था। देश के विभिन्न भागों में उत्तम प्रकार के सूती तथा रेशमी वस्त्रों का निर्माण किया जाता था। गुजरात, बरार, तेलंगाना, नागपट्टम, मूल स्थान, कलिंग, मालाबार तट, वारंगल आदि में बढ़िया किस्म के सूती और रेशमी वस्त्रों का निर्माण किया जाता था। वारंगल में अच्छी अच्छी दरियां बनाई जाती थी। वस्त्रों के अलावा विभिन्न प्रकार की धातुओं जैसे सोना, चांदी, तांबा, लोहा, सीसा, पीतल, टिन आदि की सहायता से अस्त्र शस्त्र, बर्तन, आभूषण आदि तैयार किए जाते थे। प्रमुखतः लोहे के बर्तन बनते थे, अर्थात ज़्यादातर जो बर्तन वगैरह हैं वो लोहे के बनते थे। पालनाड इनके निर्माण का मुख्य केंद्र था। अब आता है व्यापार वाणिज्य। विभिन्न स्रोतों से विदित होता है कि दक्षिण में आंतरिक तथा बाह्य दोनों ही व्यापार प्रगति पर था। देश के भीतर एक स्थान से दूसरे स्थान को माल ले जाया जाता था। उस समय यातायात के साधनों की कमी थी, सड़कों की हालत अच्छी नहीं थी, अतः भार ढोने के लिए बैलगाड़ियों, टट्टुओं तथा मनुष्यों का उपयोग किया जाता था। तमिल देश में दक्कन की अपेक्षा सड़कों की दशा अच्छी थी। नदियों के किनारे स्थित स्थानों में नावों में भरकर माल ले जाया जाता था। नगरों में व्यापारियों के निगम होते थे। व्यापारियों के स्थानीय संगठनों की संज्ञा नगरम थी। तो जो व्यापारियों का स्थानीय संगठन था उसे क्या कहा जाता था? नगरम।
ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है कि नगरम किसे कहते हैं। इस प्रकार के संगठन कांची तथा मामल्लपुरम में विद्यमान थे। व्यापारिक संगठन राजनीतिक गतिविधियों से उदासीन होकर अपना सारा समय व्यापार में ही लगाते थे। लेखों में हमें मणिग्रामम, नाना देसिक, बलंडियर, वलंगय, इदंगय, तेलिन आदि व्यापारी संघों के विषय में सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। इनमें सबसे महत्वपूर्ण नाना देसिस नामक संगठन था, जिसे अयवोलेपुर अर्थात ऐहोल के पास सौ स्वामियों के नाम से जाना जाता था। ये अपने उद्यम के लिए पूरे विश्व में विख्यात थे। ये स्थल तथा जल मार्गों से यात्राएँ करते थे तथा चोल, चेर, पांड्य, मुलय, मगध, कौशल, सौराष्ट्र, धानुष्ट, कुरुम्ब, कंबोज, गोल, लाल बर्बर, फारस, नेपाल, एकबाप, लंबकर्ण, स्त्री राज्य तथा गोलामुख की यात्राएँ करते थे। यह विवरण हमें शिकारपुर तालुक, जो शिमोगा ज़िले में स्थित है, की एक प्रशस्ति जो 1045 ईस्वी की है में प्राप्त होता है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने दक्षिणी भारत का जो आपका जो व्यवसाय है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की, राजस्व कैसे प्राप्त होता है इसके बारे में जानकारी प्राप्त प्राप्त की और इसी प्रकार आपको और भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे मिलते रहेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।